Next topic हमारा है standing wave in open organ pipe. Open organ pipe, देखिए हमारे पास एक पाइप है जो दोनों एंड से खुला होगा, ठीक है। इसका लेंथ हम एल ले लेते हैं। हम ये केस कर रहे हैं, पहले हमने केस में किया था कि एक, एक एंड इसका क्लोज था, तो उसमें क्लोज ऑर्गन पाइप के लिए हम लोगों ने फ्रीक्वेंसी निकाली थी for different normal mode of vibrations. तो इसमें हम फर्स्ट करेंगे first normal mode of vibration. First normal modes में फ्रीक्वेंसीज क्या आएगी, देखिए फर्स्ट नॉर्मल मोड में मान लीजिएगा एक वेव ऐसे जा रही है यहाँ से। देखो हम लोगों ने ओपन पाइप में साउंड भेजी थी तो एक तरफ से क्या हुआ था कंप्रेशन, एक तरफ से क्या हुआ था रेयरफैक्शंस। अगर एक वेव ऐसे जा रही है तो दूसरा वेव ऐसे जाएगी, इसमें इसको बोलेंगे first normal mode of vibrations. देखिए स्टैंडिंग वेव हमारा कुछ इस तरह का शेप का था कि दो वेव क्या कर रही थी, सुपर इम्पोज कर रही थी of equal frequencies, equal time period, equal amplitude. ये कंडीशंस इस तरह की है, देखिए, ठीक है। इसके अंदर ये क्या बन रहा है, it is node, it is anti nodes. यहाँ पे क्या हो रहे हैं, दो तो नोड्स बन रहे हैं, सॉरी दो तो एंटी नोड्स बन रहे हैं, एक क्या बन रहा है नोड्स भी। लिख लीजिए इसमें we have a open organ pipe of length L, ठीक है। In first normal mode of vibration there are two antinodes and a one nodes. अगर दो एंटी नोड्स बन रहे हैं तो इनके बीच का डिस्टेंस कितना होगा, एक नोड्स और एक एंटी नोड्स के बीच में it is lambda by four, it is lambda by four. अगर हम एल की बात करेंगे it is lambda by two, तो लैम्डा की बात की जाएगी तो it is to L. कितना वैल्यू होगा लैम्डा का, टू एल। अगर हम वेलोसिटी की बात करते हैं, अगर हम वेलोसिटी निकालते हैं, velocity of the wave, velocity of a wave, इसको v से लिखेंगे। आपको याद है फार्मूला, वेलोसिटी का फार्मूला था लैम्डा इनटू फ्रीक्वेंसीज भी। अगर हम फ्रीक्वेंसी निकालते हैं फर्स्ट नॉर्मल मोड का तो फार्मूला होगा v by lambda. तो v क्या है, v is the velocity of the wave, velocity of the wave. तो mu one is equal to v by lambda कितना है यहाँ पे, lambda is two L. This is the frequency of first normal mode of vibrations, ठीक है।
इसमें सेकंड पॉइंट करते हैं हम लोग, second normal mode of vibrations. Second normal modes, हमारा पाइप वही है, इट इज ओपन पाइप। आपकी बार जो वेव्स आ रही है, यहाँ पे हम साउंड वेव की बात कर लेते हैं, वेव्स आ रही है वो इस तरीके से जा रही है यहाँ पे, ठीक है। देखिए तो इसके अपोजिट के अंदर एक कंप्रेशन होगा तो क्या होगा, रेयरफैक्शंस। एक वेव और जाएगी ऐसे, इस वेव में चेक कीजिएगा ये क्या बन रहा है, एंटीनोड्स, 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 ये क्या बन रहे हैं, नोड्स और nodes. Second normal mode of vibrations के अंदर थ्री तो एंटीनोड्स बनेंगे और टू क्या बनेंगे, नोड्स, ठीक है। लिख लीजिए, in second normal mode of vibration there are three antinodes and two nodes. अगर हम बात करते हैं यहाँ पे, ये डिस्टेंस कितना है एंटीनोड्स और नोड्स के बीच में, लैम्डा बाई फोर, दो नोड्स के बीच में lambda by two, it is lambda by four. तो एल का वैल्यू कितना होगा, ये कंप्लीट एल है यहाँ पे, एल इज इक्वल टू क्या है, ये कंप्लीट वेव बन रही है आपकी, इट इज ए लैम्डा। तो अगर लैम्डा होगा तो v क्या है इसका, it is a velocity of the wave, velocity of the wave जो कि वैल्यू होगी लैम्डा इंटू फ्रीक्वेंसीज की, लैम्डा इंटू फ्रीक्वेंसी। तो frequency of second normal mode of vibrations कितना आएगा, V two is equal to V by lambda, इसको लिख सकते हैं v by lambda. Lambda की वैल्यू क्या लिखेंगे हम लोग यहां से, mu two is equal to V by L, V by L, ठीक है। और अगर इस इक्वेशंस को हम लोग टू से मल्टीप्लाई करें, टू से डिवाइड करें, तो म्यू टू का वैल्यू मेरा बनेगा two V by two L. अगर ये बात करते हैं, it is the value of mu one, V by two L is the value of mu one. तो म्यू टू का वैल्यू कितना हुआ, twice the value of mu one. This is the frequency of second normal mode of vibration. Point है इसका third normal mode of vibration, third normal mode of vibration. हम फर्स्ट वेव ऐसे जाएगी और इसके ऑफिस में कंप्रेशन में कैसे बनेगा वेव, ऐसे। इस वेव के अंदर देखिए पाइप वही है, लेंथ एल का, एक वेव ऐसे जा रही होगी, एक रेयर का, एक में रेयर रिफ्लेक्शंस होगा, एक में क्या होगा कंप्रेशंस। ये क्या बनेगा, ये वाला, ये वाला पॉइंट और ये वाला point, it is a nodes. जहाँ पे एम्पलीट्यूड की वैल्यू कितना होगा, जीरो, जहाँ मैक्सिमम होगा वो क्या बनेगा, एंटी नोड्स। ठीक है, तो in third normal mode of vibration there are three nodes and four anti nodes, three nodes and four anti nodes. L का वैल्यू बराबर होगा किसके, देखिए it is lambda by four, lambda by two, lambda by two, lambda by four, it is a three by two lambda. किसके बराबर होगा, थ्री बाई टू लैम्डा। तो what is the value of lambda, it is two by three L. Velocity की बात करते हैं, वी क्या है, वेलोसिटी ऑफ द वेव, जो कि लिखा जाएगा इस तरीके से, v is equal to lambda into frequency. तो frequency of third normal mode of vibrations mu three is equal to v by lambda. तो mu three is equal to v by lambda कितना है, two by three, two by three L. तो ले सकता हूं इसको mu three is equal to three mu by two L. Mu by two L तो frequency of first normal mode of vibrations, तो mu three is equal to three mu N, three mu N. अगर इसी तरीके से हम पूरा क्वेश्चन सोल्व करें और जनरल इक्वेशंस तैयार करें for n normal mode of vibration, for n normal modes, तो उसकी frequency mu n is equal to क्या होगा, n times mu one, frequency of first normal mode of vibrations. ठीक है, नेक्स्ट टॉपिक हमारा है बीट्स। बीट्स सुना होगा, म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट्स बीट्स तैयार कर रहे हैं, म्यूजिक बना रहे हैं। तो बीट फॉर्मेशंस होता क्या है, देखिए, देखो ये भी आपका क्या है, सुपर पोजिशन प्रिंसिपल की तरह यूज किया जाएगा। ये भी आपका दो वेव का सुपर इंपोज होना है, बट इसमें कंडीशंस क्या है कि दो वेव सुपर इंपोज होंगी of same amplitude but nearly equal frequency, equal नहीं होंगी but nearly equal frequency और सुपर इंपोज। जब दो वेव नियरली इक्वल फ्रीक्वेंसीज के सुपर इंपोज करेंगी तो रिजल्टेंट वेव के अंदर राइजिंग और फॉलिंग दिखाई देगा रेगुलर फॉर्म के अंदर आपको, वो होगा बीट्स भी। कैसे होगा लिख लीजिए एक बार।
When two wave of same amplitude moving in the same directions having nearly same frequency are superimposed, then there is a regular fall and rise in the resultant wave. This regular fall and rise is called beats formation in the wave. कैसे? दो वेव हैं, नियरली इक्वल फ्रीक्वेंसी, इक्वल नहीं है but a nearly equal frequency wave A मान लेते हैं। एक वेव ये है, फ्रीक्वेंसी बराबर नहीं है बट लगभग बराबर है भी, नियरली सेम फ्रीक्वेंसी। एक की फ्रीक्वेंसी मान लेते हैं टेन हर्ट्ज है, टेन हर्ट्ज, एक की है इलेवन हर्ट्ज या ट्वेल्व हर्ट्ज, ठीक है। दो वेव हैं, दोनों वेव क्या कर रही हैं, सुपर इंपोज करके मान लेते हैं ऑफ इक्वल एम्पलीट्यूड। तो रिजल्टेंट जो वेव बनेगी वो कुछ इस तरह की बनेगी आपकी। There is a regular fall and rising, there is regular fall and rising in the waves. जो रेगुलर वेव जो बन रही हैं, फॉल जो हो रहा है, ये क्या है आपका बीट फॉर्मेशंस। सो क्या बोलते हैं हम लोग, बीट्स फॉर्मेशंस। तो बीट फॉर्मेशंस क्या है, दो वेव जो नियरली इक्वल फ्रीक्वेंसीज की हैं, सेम एम्पलीट्यूड की हैं, they are superimpose to each other. तो जो, जो रिजल्टिंग वेव के अंदर जो एक रेगुलर में फॉल और राइज हो रहा है वो क्या है आपका बीट फॉर्मेशंस। देखिए बीट बनने की कंडीशंस क्या, अब क्वेश्चन क्या है, जो डिफरेंस है फ्रीक्वेंसी को कितना होना चाहिए मैक्सिमम भी। देखिए maximum difference, maximum difference in the frequency is ten. ये टेन से ऊपर नहीं होना चाहिए, टेन हर्ट्ज से ऊपर नहीं होना चाहिए। अगर टाइम पीरियड की बात करते हैं, आपको पता है टाइम पीरियड क्या होता है, it is one by frequency. तो वन बाई टेन करूंगा तो कितना आएगा, जीरो पॉइंट वन सेकेंड से ज़्यादा टाइम पीरियड का डिफरेंस नहीं होना चाहिए। हमारे पास दो वेव हैं, first wave it is a Y one, it is A sine omega one T. दूसरी वेव है Y two is equal to A sine omega two T. Frequency में डिफरेंस है तो मैंने ओमेगा वन और ओमेगा टू लिखा हुआ है, इसको ऐसे लिख सकता हूं A sine two pi mu one T, यानी टाइम टी के लिए है, टाइम पीरियड नहीं है टी। और ये क्या है, A sine two pi mu T, mu two T.
आपको पता ओमेगा क्या ले सकते हैं, टू पाई म्यू लिख सकता हूं यहाँ पे। अगर ये सुपर पोजिशन प्रिंसिपल को फॉलो करती है तो net wave after superimposing y one plus y two बनेगा, y one plus y two. तो नेट वेव क्या होगी, y is equal to A sine two pi mu one t plus A sine two pi mu two t. तो यहाँ से ए को मैं निकाल सकता हूँ, y is equal to A, यहाँ पे हुआ sine two pi mu one t plus sine two pi mu two t. ये फार्मूला बन रहा है साइन सी प्लस साइन डी का formula, sine C plus sine D. क्या फार्मूला होता है, two sine C plus D by two cos C minus D by two. सुना होगा, two sine C plus D by two cos C minus D by two. इसके अकॉर्डिंग अगर फार्मूला लिखूं तो क्या आंसर लिखा जाएगा, देखिए y is equal to A two A ले सकता हूं, two A sine C plus D by two, C plus D by two, ये सी मान लेते हैं, ये डी मान लेते हैं, तो कितना आएगा two pi mu one t plus two pi mu two t by two, C plus D by two into cos C minus D by two, two pi mu mu one t minus two pi mu two t by two. तो दोनों में क्या कॉमन क्या आ रहा है देखिए, y is equal to two A sine, यहाँ पे कॉमन है two pi t, two pi क्या आएगा mu one plus mu two into t by two into cos two pi common है, टी कॉमन है, तो mu one minus mu two into t by two. Two से टू काटें, टू से टू काटें, तो answer is y is equal to A two A sine pi mu one plus mu two into t, यहाँ पे हुआ कोस पाई टू ले लेते हैं, बाद में करते रहेंगे चेंज इसको ऐसे, कितना आएगा two pi mu one minus mu two by two into t.
देखिए ये दिखा रहा है आपको सिंपल हार्मोनिक वेव का इक्वेशंस को, simple harmonic wave equation two A और ये वैल्यू दिखा रही है आपको इसके एम्पलीट्यूड को। तो लिख सकता हूँ y is equal to A amplitude A dash मान लेते हैं sine two pi mu one plus mu two into T by two. तो मैंने ए डैश किसको लिखा, देखिए where A dash is the amplitude. तो ए डैश किसको लिखा मैंने, A dash is equal to किसको लिखा हुआ है, two A, two A cos two pi mu one minus mu two by two into T. This is the amplitude of the resulting wave. Case first ले लेते हैं इसके अंदर कि मेरा ए डैश मैक्सिमम कब होगा, एम्पलीट्यूड इज मैक्सिमम कब हो सकता है, जब cos two pi mu one minus mu two by two into T की वैल्यू मैक्सिमम होगी। कितनी, कब मैक्सिमम कब होती है इसकी, इसकी वैल्यू मैक्सिमम होती है वन और माइनस वन, दोनों पे ही क्या होती है मैक्सिमम। ऐसा क्यों बोल रहे हैं हम लोग, किसी वेव देखिए ये भी एम्पलीट्यूड है और ये भी एम्पलीट्यूड है, मैक्सिमम दोनों वैल्यू हैं, एक प्लस पे भी है एक किस पे है माइनस पे भी है। तो ये कब होगा, जब two pi mu one minus mu two by two into T की वैल्यू किसके बराबर होगी, एन पाई के बराबर। मैक्सिमम कब होता है, एन का वैल्यू कितना, N is zero one two three and so on. Zero पे कोस जीरो पे मैक्सिमम, पाई पे मैक्सिमम, टू पाई पे मैक्सिमम, थ्री पाई पे मैक्सिमम एंड सो ऑन। मतलब पाई से पाई काटे, what is the value of frequency, mu one minus mu two यहाँ से निकाल लेते हो, टू से टू काट दिया, पाई से पाई काटा, तो कितना आंसर आया मेरा एन। यहाँ पे देखिए दोबारा देखते हैं एक बार, पाई से पाई कैंसिल कर देते हैं तो टू से टू, तो मेरा आंसर बचा mu one minus mu two by two into T is equal to N. तो what is mu one minus mu two, it is two N, two N by T. This is the frequency of for maximum amplitude. Case 2, A dash is minimum. Amplitude minimum कब हो सकता है, जब ये वैल्यू कंप्लीट कितनी हो जाए, जीरो। कौन सी value, cos two pi mu one minus mu two by two into T equal to zero. और जीरो कब होगी ये वैल्यू, जब two pi mu one minus mu two by two into T is equal to Is equal to two n plus one lambda by two, two n plus one lambda by two. N का वैल्यू कितना आएगा? N is zero one two and so on. इसमें सभी वैल्यू कितना होगा हमारा, सॉरी लेमडा नहीं आएगा, pi, it is pi by two. तो यहाँ से देखिए टू से टू काटे, पाई से पाई काटे, कितना आंसर आएगा? Mu one minus mu two into T by two is equal to two n plus one, pi cut चुका है बाई टू, टू से टू भी काट देते हैं। What is the value of mu one minus mu two is equal to two n plus one divide by T. This is for minimum amplitude. ये था अभी आपका beat formations when two wave are superimposed of nearly same frequencies. Next topic है Doppler effect in a sound. देखिए ये टॉपिक क्या बोलता आपको, हमारे पास एक सोर्स ऑफ साउंड होगा और एक क्या होगा, लिसनर जो सुन रहा है आवाज को। अगर इन दोनों के बीच में कुछ रिलेटिव मोशन होगा, अगर ये चल रहे होंगे with respect to each other, तो इनके अकॉर्डिंग साउंड की इंटेंसिटी पे फर्क पड़ेगा। ये साउंड की इंटेंसिटी को क्या होगा, फिर को इनके लिए फ्रीक्वेंसी इनकी अलग होगी। तो जो अलग फ्रीक्वेंसी होगी उसको निकालने के लिए जो हम टॉपिक यूज कर रहे हैं, it is the Doppler effect in a sound. लिख लीजिए क्या है, लिखिए, when there is a relative motion between source of sound and listener, then there is a difference, there is a difference in between apparent frequency and the actual frequency of the sound. Okay, actual frequency of the sound. तो इस टॉपिक को करते कैसे हैं, देखिए क्या बोल रहे हैं हम लोग कि अगर लिसनर और सोर्स ऑफ साउंड के बीच में कोई रिलेटिव मोशन होगा तो उसकी अपरेंट फ्रीक्वेंसी ऑफ साउंड में और एक्चुअल फ्रीक्वेंसी ऑफ साउंड के अंदर कुछ ना कुछ डिफरेंस दिखाई देगा। ये क्या आपका डॉपलर इफेक्ट। मान लेते हैं एस क्या है अभी, S is the source of sound, source of a sound, और एल क्या है, लिसनर। एल क्या है, लिसनर। मान लेते हैं वी क्या है, वी है actual speed of sound, actual speed of a sound, ठीक है। और म्यू क्या है, actual frequency of sound, लैम्डा क्या है? एक्चुअल वेवलेंथ ऑफ साउंड। ये सभी एक्चुअल है जब तक हम सिर्फ सोर्स की बात कर रहे हैं या सिर्फ कोई के बीच में कोई मोशन नहीं हो रहा। मोशन होगा तो देखेंगे क्या डिफरेंस आएगा, ठीक है। अब ये मान लेते हैं वी एस क्या है, ये है स्पीड या वेलोसिटी ले लेते हैं, वेलोसिटी ऑफ साउंड या speed of sound, source of sound. V S क्या है? Speed of source of sound. Okay, V L क्या है? Speed of listener, speed of a listener. और एक और ले लेते हैं सोर्स ऑफ साउंड और लिसनर के बीच में, ये मान लेते हैं एस क्या है आपका, S is the source of sound, और यहाँ पे जो सुन रहे हैं वो क्या है, लिसनर, इट इज एल। इनके बीच में कुछ ना कुछ मीडियम भी होगा, हो सकता है कि मीडियम चल रहा हो, तो मैं मान लेता हूं वी एम क्या है, ये speed, speed of a medium, किसके बीच का मीडियम है, सोर्स ऑफ साउंड और लिसनर के बीच का। अब देखिए ये मान लेते हैं कि सोर्स ऑफ साउंड और लिसनर और मीडियम तीनों ही सेम डायरेक्शन में चल रहे हैं। ये है चल रहा है विद स्पीड वी एस, ये चल रहा है विद स्पीड वी एल, और मीडियम का स्पीड कितना है, इट इज वी एम। देखिए जब ये साउंड प्रोड्यूस करेगा तो वी एम उसको हेल्प करेगा चलने के लिए, तो नेट स्पीड क्या है साउंड का भी, नेट स्पीड ऑफ साउंड, अगर मीडियम की बात करते हैं साथ में तो it is V plus V M. V क्या है, स्पीड ऑफ साउंड, और वी एम क्या है, स्पीड ऑफ मीडियम, दोनों चल रहे हैं तो ये मीडियम की स्पीड को क्या करेगा, sorry sound, speed of sound को क्या करेगा, ये हेल्प करेगा। हम सिर्फ अकेले की बात करते हैं, अगर मेरे पास सिर्फ सोर्स ऑफ साउंड हो, लिसनर की बात नहीं कर रहे। सोर्स ऑफ साउंड मतलब क्या है, एक स्पीकर लिया हम लोगों ने, स्पीकर को यहां रखा और स्पीकर को वहां रखा, तो उसके लिए क्या होगा, इसका वेवलेंथ और फ्रीक्वेंसीज क्या होंगे, सेम होंगे। देखिए अगर हम बात करते हैं relative velocity, relative velocity of sound, of source of sound Relative velocity of velocity of sound with respect to source, with respect to source कैसे लिखा जाएगा? It is V plus V L, it is the, it is the velocity of sound minus V S, velocity of a source. देखिए फ्रीक्वेंसीज पे क्या फर्क पड़ेगा, फ्रीक्वेंसी क्या रहेगी, सेम रहेगी, लेकिन स्पीकर को यहां से यहां उठा रखा जाएगा तो हो सकता है वेवलेंथ का क्या पड़े, फर्क पड़े। तो अपरेंट, अपरेंट वेवलेंथ कितना होगा? फार्मूला क्या होता है हमारे पास वेलोसिटी का, it is lambda into mu, लिख सकता हूं लैम्डा इंटू म्यू। तो what is the value of lambda, apparent wavelength, it is v by v by frequency mu, v by mu. तो what is mu और what is v? V क्या है, what is v? ये है speed of sound with respect to source, speed of sound with respect to source. ये v का जगह पे क्या लिख सकते हैं हम लोग, v plus V L minus V S into mu, into mu. This is the apparent wavelength of the sound. किसके अकॉर्डिंग निकाल रहे हैं? पहले हम सोर्स के अकॉर्डिंग निकाल रहे हैं। हम इंक्लूड कर लेते हैं किसको, लिसनर को। देखिए हम निकालते हैं speed of sound with respect to listener, with respect to listener. तो कैसे लिखा जाएगा, what is speed of sound, V plus V M minus V L. This is the speed of sound with respect to listener. इसको बोलते हैं रिलेटिव स्पीड बोल सकते हैं, relative speed of sound with respect to listener. अब देखिए अगर आप लिसनर क्या करता है, अगर स्पीकर के पास जाता है तो उसको लगता है कि आवाज़ बढ़ गई है, अगर वो दूर जाता है उससे तो उसको लगता है आवाज़ घट गई है। तो उसके लिए दोनों ही क्या हैं, वेवलेंथ और फ्रीक्वेंसीज दोनों ही क्या हैं उसके लिए अपरेंट हो रही हैं। तो अगर हम बात करते हैं अपरेंट फ्रीक्वेंसीज की, apparent frequency it is mu dash is equal to, क्या ले सकते हैं इसको, म्यू डैश को v by lambda dash. दोनों ही क्या होंगी, अपरेंट होंगी, दोनों ही क्या हो रही हैं, चेंज हो रही हैं लिसनर के हिसाब से। तो what is mu dash, v by lambda dash. Lambda dash का वैल्यू में निकाल चुके हैं हम लोग, कितना आया, V कितना है, what is velocity speed of sound with respect to listener, it is V plus V M minus V L, it is the value of V divide by lambda dash V plus V L minus, sorry ये वी एल नहीं है, वी एम है ये यहाँ पे, it is for medium, ये मीडियम के लिए है। V L plus V M minus V S divide by mu. तो फॉर्मूला क्या बना, mu dash is equal to V plus V M minus V L divide by V plus V M minus V S into mu, into mu. ठीक है, this is the apparent frequency of sound with respect to the listener. हम ये मान लेते हैं कि मीडियम का स्पीड जीरो है, मीडियम जो है लिसनर और साउंड सोर्स ऑफ साउंड के बीच में वो जीरो उसका स्पीड, तो कितना आएगा, when medium at rest, अगर मीडियम रेस्ट पे होगा तो वी एम का वैल्यू कितना होगा, जीरो। वी एम कितना होगा, velocity of medium is zero. तो मेरा फ्रीक्वेंसी कितना आएगा, mu dash is equal to V plus V L, sorry V M का वैल्यू कितना हो चुका है, जीरो। तो आंसर कितना आया, V minus V L divide by V minus V S into mu. This is the apparent frequency of a listener, sorry of sound with respect to listener. देखिए सिंपल सा टॉपिक है इसमें करने के लिए। हम पहले क्या कर रहे हैं, सोर्स ऑफ साउंड ले रहे हैं हम लोग, ठीक है। अगर एक स्पीकर है मेरे पास, इसको उठा के मैं यहाँ पे ले जाता हूँ। पहले स्पीकर यहाँ था, यहाँ पे आवाज़ दे रहा है, ये साउंड प्रोड्यूस कर रहा है, ठीक है। इसको उठा के मैं यहाँ पे ले गया, क्या उसके साउंड के फ्रिक्वेंसी पे कुछ फर्क पड़ा? नहीं पड़ा। लेकिन वेवलेंथ पे क्या हुआ, फर्क गिरा। तो हम लोगों ने पहले जो आंसर निकाला था with respect to source of sound निकाला था, ठीक है। अब की बार हम क्या करते हैं, सोर्स को रख देते हैं एज it is, listener को पकड़ते हैं। लिसनर इसके नज़दीक जाएगा या इससे दूर जाएगा, दोनों कंडीशंस के अंदर उसके लिए साउंड की इंटेंसिटी का फर्क पड़ेगा। अभी उसको लग रहा है कि अपेरेंट फ्रीक्वेंसीज ऑफ साउंड और वेवलेंथ दोनों में क्या हो रहा है, चेंज हो रहा है। जब वो नज़दीक जाएगा उसको लगेगा कि आवाज़ बढ़ गई है, दूर जाएगा उसको लगेगा आवाज़ घट गई है। तो उसके लिए दोनों ही क्या है, अपरेंट है। इसलिए हमने क्या किया, फ्रीक्वेंसी और वेवलेंथ दोनों को क्या किया हुआ है, अपरेंट किया हुआ है। तो यहाँ पे क्या लिखा हुआ हम लोगों ने, speed of sound with respect to listener, ये आंसर था। ये लैम्डा हम निकाल चुके थे, तो सिंपल आंसर ये हो चुका है। हमने क्या, क्या ऑब्जर्व किया, कि अगर हम मीडियम को जीरो मान लेते हैं, speed of medium is zero, तो मेरा फार्मूला क्या बनेगा, V plus V minus V L divide by V minus V S into frequency. ये है ओरिजिनल फ्रीक्वेंसी, ये क्या है इसकी अपरेंट फ्रीक्वेंसी। ठीक है, इसके कुछ केसेस हैं वो कर लेते हैं। एक बार कर लेते हैं sign convention. Sign convention, sign convention मतलब क्या है, अगर हम ऑब्जर्व करते हैं स्पीड को डिफरेंट डायरेक्शंस के अंदर तो कौन सी पॉजिटिव लें, कौन सी डायरेक्शंस को क्या लें, नेगेटिव। इसमें है when we move from left to right, अगर हम लेफ्ट से राइट की तरफ मूवमेंट करते हैं then speed या वेलोसिटी, स्पीड और velocity are taken as, taken as positive. अगर हम लेफ्ट से राइट की तरफ जाते हैं तो क्या लेंगे स्पीड को हम लोग, positive. When we move from right to left then speed are taken as, taken as a negative. Simple सी बात है, ये जीरो ले रखा है, इस तरफ क्या होगा आंसर पॉजिटिव, इस तरफ क्या होगा आंसर है नेगेटिव। अगर हम जाते हैं लेफ्ट से राइट की तरफ, लेफ्ट से राइट की तरफ तो आंसर पॉजिटिव की तरफ होगा। अगर हम जाते हैं राइट से लेफ्ट की तरफ आंसर क्या होगा, नेगेटिव होगा। ठीक है, फर्स्ट करते हैं हम लोग when source at rest, source at a rest. अगर सोर्स रेस्ट पे होगा, ये सोर्स है और लिसनर क्या कर रहा है, इससे दूर जा रहा है। Source at rest and listener move away from the source. VS का वैल्यू कितना हो जाएगा यहाँ पे, जीरो, और वीएल का वैल्यू पॉजिटिव होगा। It move away from the source, तो किसमें आ रहा है, लेफ्ट टू राइट के अंदर। तो न्यू फ्रीक्वेंसी कितना आएगा, mu dash is equal to V minus V L divide by V minus V S. V S की वैल्यू कितने हो चुका है, जीरो इंटू म्यू। तो बताइए अपरेंट फ्रीक्वेंसी में और एक्चुअल फ्रीक्वेंसी में क्या फ़र्क पड़ेगा। नीचे वाला फैक्टर्स क्या हो चुका है, जीरो हो चुका है, ये माइनस का फैक्टर जीरो हो चुका है, तो नीचे वाली चीज़ बढ़ चुकी है पहले से, तो ये चीज़ घट चुकी होगी, तो फ्रीक्वेंसी क्या होगा, लेस देन म्यू। यानी सोर्स जितना दूर, लिसनर जितना दूर जाएगा सोर्स से, उतना ही क्या होगा, आवाज़ आपको कम आना शुरू हो जाएगी। ठीक है, सेकेंड पॉइंट, इसकी कंडीशन कर लेते हैं। When Source at rest, when source at rest and a listener move towards the source, ये सोर्स है और ये क्या है, लिसनर। सोर्स एट रेस्ट, तो वी एस का वैल्यू कितना हो गया, जीरो, और लिसनर क्या कर रहा है, it move towards the source है, और वी एल क्या कर रहा है, it move towards the source. तो वी एल का वैल्यू क्या होगा यहाँ पे, it is negative. तो पुटिंग द वैल्यूज, तो म्यू डैश कितना होगा यहाँ पे देखिए, V minus minus V L divide by V, V S कितना हो चुका है, जीरो इंटू म्यू। तो mu dash is equal to V plus V L into V, sorry divide by V into mu. तो इसमें क्या हुआ, नीचे वाला फैक्टर क्या हो चुका है, जीरो हो चुका है और ऊपर वाला फैक्टर बढ़ चुका है। तो फ्रीक्वेंसीज क्या होगी, mu dash is greater than mu, mu dash is greater than a mu. अगर लिसनर सोर्स की तरफ जाता है तो उसको आवाज बढ़ के दिखाई देती है, सुनाई देती है, आवाज क्या आ रही है उसकी, बढ़ के आ रही है। ठीक है, थर्ड कंडीशन करते हैं, थर्ड केस करते हैं। अगर लिसनर रेस्ट पे हो, लिसनर एट रेस्ट, अगर लिसनर रेस्ट पे हो और सोर्स लिसनर की तरफ मूवमेंट करता हो तो क्या होगा, when listener at rest and source moving towards the listener. तो देखिए ये हमारा सोर्स है, it is listener. हमने क्या बोला हुआ है, लिसनर एट रेस्ट, लिसनर किस पे है, रेस्ट पे, और सोर्स लिसनर की तरफ जा रहा है विद स्पीड वी एस। तो इसके अंदर वी एस की वैल्यू क्या होगी, पॉजिटिव। पुटिंग द वैल्यूज, तो mu dash is equal to V minus V L कितना हो गया, zero, divide by V minus V S into mu. तो मेरा फार्मूला क्या बना है, mu dash is equal to V by V minus V S into mu. ठीक है, तो इस कंडीशंस के अंदर क्या होगा, देखिए उप-, ये ऊपर वाला फैक्टर्स क्या हो चुका, जो माइनस वाला था और जीरो हो चुका है, तो वैल्यू बढ़ के आई हुई है। ठीक है, तो mu dash is greater than mu. अगर सोर्स लिसनर की तरफ जाता है तो लिसनर को आवाज बढ़ती हुई दिखाई देती है। अगर सोर्स जाता है लिसनर की तरफ तो उसको आवाज फील होती है कि आवाज क्या हो चुकी है, बढ़ चुकी है। तो फोर्थ पॉइंट करते हैं इसी कंडीशन का, when listener at rest, listener किस पे है, रेस्ट पे, and source moving away from the listener, ये सोर्स है ये क्या है? लिसनर। क्या बोला गया है? When listener at rest, तो वी एल की वैल्यू जीरो हो चुकी है, and source is moving away from the listener, it is with speed V S. तो वी एस का वैल्यू क्या रहेगा यहाँ पे? It is negative. Negative क्यों रहेगा? It moving from right to left. Putting the values, तो न्यू फ्रीक्वेंसी कितना आएगा? Mu dash is equal to V minus zero by V minus V minus V S into mu. तो मेरा फार्मूला क्या बनेगा? Mu dash is equal to V V plus V S into mu. ठीक है, तो इस कंडीशंस में देखिएगा नीचे वाला फैक्टर क्या हो चुका है, बढ़ चुका है, तो म्यू डैश की वैल्यू घट चुकी होगी पहले से, तो mu dash is less than mu. अगर सोर्स दूर जा रहा है लिसनर से तो क्या होगा, तो कंडीशंस क्या होगी, उसकी फ्रीक्वेंसीज क्या होंगी, घट के आएगी। ठीक है, फिफ्थ पॉइंट करते हैं। फिफ्थ पॉइंट क्या है, when listener and source, when listener and source moving towards each other या अप्रोचिंग टू ईच अदर, एक दूसरे की तरफ आ रहे हैं, ये आ रहा है विद स्पीड वी एस, ये आ रहा है विद स्पीड वी एल, तो वी एस पॉजिटिव होगा नेगेटिव होगा? इट इज पॉजिटिव, क्योंकि मूवमेंट कर रहा है लेफ्ट से राइट की तरफ, और वी एल क्या होगा, negative, it moving towards the right to left. तो पुटिंग द वैल्यू, तो म्यू डैश की वैल्यू कितना होगा यहाँ पे, V minus what is V L, minus V L divide by V minus V S, क्योंकि पॉजिटिव है, divide by sorry into mu. तो mu dash is equal to क्या बना, V plus V L V minus V S into mu. तो बताइए ऊपर वाला फैक्टर बढ़ के आ रहा है, नीचे वाला वही है, तो फ्रीक्वेंसी बढ़ के आएगी, mu dash is greater than mu. अगर दोनों एक तरफ आ रहे हैं तो आवाज़ बढ़ती हुई सुनाई देगी आपको। ठीक है, सिक्स्थ पॉइंट करते हैं इसी का। सिक्स्थ पॉइंट क्या करते हैं, when source of sound and listener moving away from each other, moving away from each other. अगर सोर्स और लिसनर क्या कर रहे हैं, they moving away from each other with speed V S with speed V L. तो बताइए वी एस का वैल्यू पॉजिटिव होगा कि नेगेटिव होगा? ये जा रहा है राइट से लेफ्ट की तरफ, इट इज नेगेटिव, और ये जा रहा है लेफ्ट से राइट की तरफ, इट इज पॉजिटिव। तो देखिए answers, mu dash is equal to V minus V L, V L तो वही है, पॉजिटिव आंसर है, V minus minus V S into क्या आएगा, म्यू। तो मेरा V U dash is equal to V minus V L V plus V S into mu.
ठीक है, तो नीचे वाला फैक्टर यहाँ पे क्या हो रहा है, इंक्रीज कर रहा है, तो ये वाला फैक्टर क्या होगा, डिक्रीज करेगा। तो mu dash is less than mu, mu dash is less than mu. अगर दोनों एक दूसरे, दोनों एक दूसरे से दूर जा रहे हैं तो आवाज़ आपको घटती हुई सुनाई देगी। ठीक है, सेवंथ पॉइंट करते हैं। नेक्स्ट पॉइंट जो है, नेक्स्ट पॉइंट क्या है, when listener and source of sound are moving with same speed भी, अगर दोनों किस चल रहे हैं same speed in same direction मान लेते हैं। देखिए हमारे पास ये सोर्स है, ये क्या है, लिसनर है, दोनों चल रहे हैं with same speed in the same directions. तो इसका स्पीड मैं v मान लेता हूं, इसका भी स्पीड v ले लेते हैं, कुछ ना कुछ तो वैल्यू होगा। तो दोनों का स्पीड क्या है, सेम है, बोथ आर मूविंग, इसको v डैश ले लेते हैं, चलो v हमने यूज किया वहां पे। Both are moving with same directions, same velocity के साथ चल रहे हैं, तो V S is equal to V L is equal to V dash ले लेता हूं मैं। तो मेरा फ्रीक्वेंसीज क्या होगा, mu dash is equal to, दोनों ही आंसर क्या होंगे, पॉजिटिव होंगे, ये भी पॉजिटिव है, ये भी आंसर क्या होगा, पॉजिटिव। तो कितना आएगा, V minus V dash divide by V minus V dash into mu, cut गए। तो यहाँ पे क्या हो रहा है, अपरेंट फ्रीक्वेंसी और रियल फ्रीक्वेंसीज के बीच में कोई डिफरेंस नहीं है, दोनों ही वैल्यू क्या हैं, बराबर हैं।